सेंट्रल बोर्ड ऑफ trustees की आज बैठक होने वाली है। इस दो दिन की बैठक का एजेंडा क्या है, यहाँ क्या खास होने वाला है, ये बताने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हमारे सहयोगी प्रकाश प्रियदर्शी। प्रकाश, बताइए क्या है एजेंडे में और क्या इससे इक्विटी मार्केट को कुछ बेनिफिट होने वाला है?
देखिए, EPFO के सेंट्रल बोर्ड ऑफ trustees की आज से अहम बैठक शुरू हो रही है। दो दिनों तक ये बैठक चलेगी। सूत्र हमें बता रहे हैं कि कई अहम मसले हैं जिस पर चर्चा हो सकती है और फैसले की भी संभावना है। कई एडमिनिस्ट्रेटिव मसले भी हैं जिस पर फैसले लिए जा सकते हैं। लेकिन जो सबसे अहम एजेंडा है, जैसा कि हमें सोर्स बता रहे हैं, वो है EPFO के पास जो फंड है उसका इक्विटी में निवेश से संबंधित जो अधिकतम सीमा है वो क्या हो, इस मसले पर चर्चा होगी और फैसला किया जा सकता है। सूत्र हमें बता रहे हैं कि सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टी जो है, जो अधिकतम सीमा है इक्विटी में निवेश की, उसको 15 परसेंट से बढ़ाकर 20 परसेंट तक कर सकते हैं। इस मसले पर फैसला किया जा सकता है। EPFO की जो finance audit and investment committee है, उसने भी अपनी सिफारिश में ये कहा है कि इक्विटी में निवेश की जो अधिकतम सीमा है, जो कि इस वक्त 15 परसेंट तक है, उसमें 5 परसेंट की बढ़ोतरी कर देनी चाहिए और इसको 20 परसेंट तक कर दिया जाना चाहिए। इस मसले पर विचार दरअसल इसलिए हो रहा है क्योंकि पिछले कुछ समय से रिटर्न में काफ़ी कमी देखने को मिली है, जिसकी वजह से EPFO को इस बात पर मजबूर होना पड़ा कि वो वित्त वर्ष 2021-22 के लिए जो पीएफ पर ब्याज दरें हैं उसमें बड़ी कटौती करे। इसको 8.5 परसेंट से घटाकर 8.1 परसेंट कर दिया गया। लिहाजा इस बात को ध्यान में रखते हुए कि अगर निवेश की सीमा में बढ़ोतरी होती है तो शायद आने वाले दिनों में उन्हें ज़्यादा रिटर्न मिल जाए, इस बात को ध्यान में रखते हुए इस पर विचार किया जा रहा है। हालांकि जो लेबर यूनियंस हैं वो इस फैसले का विरोध कर रहे हैं, इस इस एजेंडे का विरोध कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जो इस वक्त स्टॉक मार्केट में जो उथल पुथल की स्थिति बनी है, ऐसे में ये सब्सक्राइबर के हित में बेहतर नहीं होगा, लिहाजा वो इसका विरोध करेंगे। एक और अहम मसला है, वो है EPFO के पेंशनर से संबंधित। करीब पैंसठ लाख से भी ज़्यादा पेंशनर्स हैं EPFO के पास, लिहाजा उनके लिए सेंट्रलाइज्ड पेंशन डिसबर्समेंट सिस्टम पर विचार किया जा रहा है, उस पर फैसला हो सकता है। इससे ये होगा कि सभी EPFO पेंशनर्स को एक ही बार में एक ही दिन पेंशन की जो रकम है उनके खाते में क्रेडिट कर दी जाएगी।
ऑल राइट, बहुत बहुत शुक्रिया प्रकाश ये सारी जानकारी देने के लिए। तो सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज की दो दिनों की बैठक है और इसमें ये तमाम एजेंडों पर विचार किया जा सकता है। सूत्रों के हवाले से हमें कुछ खबरें भी मिल रही हैं, तो इस बैठक पर हमारी नजर बनेगी, बनी रहेगी। जो भी अपडेट आता है वो हम आपको बताएंगे।